आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं safemoon cryptocurrency के बारे में। safemoon का जो V2 version है 2.0 आप बोल लो, V2 को जो लॉन्च करने की बात हो रही थी वो कल safemoon संडे में लॉन्च कर दिया गया है। फुल Support अब V2 का मिलेगा और कैसे आप टोकन्स को माइग्रेट कर सकते हो V T, V2 के ऊपर, आज यही डिस्कस करेंगे। और क्या-क्या अपडेट्स आई हैं safemoon को लेके। ठीक ऐसे ही दो संडे आपको 9 जनवरी और 23 जनवरी को दिखने वाले हैं अगले साल, और मोर सरप्राइजेस, बहुत सारे सरप्राइज safemoon को लेके 2022 में आपको दिखने वाले हैं। और क्या-क्या हुआ है कल इस safemoon संडे के अंदर और क्या-क्या अपडेट्स हैं और कैसे आप safemoon टोकन्स को माइग्रेट कर सकते हो, क्या प्रोसीजर है, आज सारी चीज़ें safemoon के बारे में बात करेंगे, क्या प्राइस चल रहा है, सब चीज़ें safemoon के बारे में।
तो आ गए हैं safemoon के ऑफिशियल ट्विटर पेज पे। यहाँ पे safemoon के ऑफिशियल ट्विटर पेज पे आपको देखने को मिल जाएगा safemoon 2.0। तो टू we to को जो है लॉन्च कर दिया गया, safemoon wallet and V two have landed. अब कैसे माइग्रेट करना है वो चीज़ आपको समझाएंगे और क्या क्या अपडेट्स हुई हैं। कल safemoon संडे था, वो भी पहले अपडेट्स पे नज़र डाल लेते हैं। तो सबसे पहले आपको बताते हैं safemoon, the last safemoon Sunday of 2021 is wrapped, we are back for a new season in 2022। दो, दो संडे और हैं जो नए सीज़न में, उनमें भी आपको कुछ ना कुछ नया अपडेट में देखने को मिल सकता है 2022 में। तो सबसे पहले 9 जनवरी को जो संडे है उस वो रखा जाएगा safemoon संडे, और फिर ट्वेंटी थर्ड का है ना। तो इस दिन, इन दो दिन भी आपको अपडेट्स देखने को मिल सकती हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे तो ऑपरेशन फिनिक्स, जो यहाँ पे ऑपरेशन फिनिक्स अपडेट है, और safemoon is the evolution of wind turbines, nano technology use to increase efficiency, first implementation of this technology, one more drop before Christmas. तो क्रिसमस से पहले भी आपको कुछ देखने को मिल सकता है। यहाँ पे safemoon के जो वॉलेट हैं उसको फीचर कुछ अपडेट दी हुई है, अपडेट्स एंड कमिंग सून। तो wallet connect to enabled apps, auto log off off auto log off after 30 minutes, और more surprises to come in 2022। तो ये कुछ वॉलेट्स को लेके अपडेट्स हैं अगर आप safemoon wallet को यूज़ करते हैं। और ये अपडेट है safemoon V2 को लेके जो कि लॉन्च कर दिया गया है। Web swap now propagated and fully functional, live on Android and iOS when V3। और V3 की भी बात हो रही है यहाँ पे, पहले V2 को देखेंगे कैसे माइग्रेट करना है। और safemoon V2 को लेके और भी कुछ अपडेट्स यहाँ पे शेयर किए गए हैं। Migration to V2 now available on safemoon wallet, iOS, Android. और for non wallet user use the web swap to consolidate, there will be a time available perform to perform the migration, है ना। तो माइग्रेशन के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे कुछ और अपडेट्स हैं जिसके बारे में बता रखा है। SafeMoon Sunday V two launch, SafeMoon updates, operation Phoenix, Santa John और जॉन कैरोनी जो safemoon के सीईओ हैं, 2022 को लेकर प्रायोरिटीज़ हैं। safemoon एक्सचेंज की भी बात हमने की थी, उसको लेके अभी कोई यहाँ पे अपडेट नहीं है। तो safemoon के जो आपके पास टोकन है, अगर आप safemoon होल्ड कर रखे हैं, आपने कहीं भी होल्ड कर रखे हैं, तो कैसे उनको V2 के अंदर माइग्रेट करना है ये चीज़ समझ लेते हैं। इसके अंदर सब बत, बता रखा है कैसे आप माइग्रेट कर सकते हो। तो शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले आपको ये देखना है कि आपके जो safemoon टोकन्स हैं वो कहाँ हैं, मतलब do you use the SafeMoon wallet app, क्या आपने safemoon को safemoon के ही वॉलेट में खरीद रखा है? तो सब अगर आपने safemoon के वॉलेट में खरीद रखा है, येस, तो अगर आपने safemoon के वॉलेट में खरीद रखा है तो आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे अगर देखेंगे, अगर आपने safemoon के वॉलेट में खरीदा है तो आपको simply make sure you update to the latest version of the app and follow the consolidation process in the wallet. तो safemoon wallet के अंदर ये आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आपको बस safemoon wallet को अपडेट करना है। अगर आप, आपका वॉलेट अपडेट नहीं है तो आपको वहीं से ही आपको V2 को लेके चीज़ें अपडेट हो जाएंगी। अगर आपके safemoon tokens safemoon wallet के अंदर नहीं है, नो है आपका जवाब, तो यहाँ पे आपको अगर आप आपके जो safemoon टोकन्स हैं वो ट्रस्ट वॉलेट में है, मेटामास्क में है, Binance स्मार्ट चेन और किसी वॉलेट के अंदर है, ठीक है, तो आपको क्या करना है आगे वो बता देता हूँ मैं आपको। तो अगर आपके safemoon token trust wallet में है, मेटामास्क वॉलेट में, तो आपको simply go to swap dot safemoon dot net connect करना है अपने वॉलेट के अंदर। ट्रस्ट वॉलेट में आप जाएंगे जहाँ से आप पैनकेक स्वैप, यूनिस्वैप को यूज़ करते हैं, वहीं पे आपको ये यूआरएल पेस्ट करना है, यूआरएल को ओपन करना है swap dot safemoon dot net. हम आपको बताएंगे कैसे ओपन करना है। अगर आपके token trust wallet, MetaMask wallet के अंदर हैं तो किसी वॉलेट में है तो किसी और वॉलेट में, अगर इनमें भी नहीं है, आपके टोकन्स एक्सचेंज में है, किसी एक्सचेंज में आपने safemoon को ख़रीदा है, तो क्या करना है वो भी जान लेते हैं। तो अगर आपके किसी एक्सचेंज के अंदर हैं तो यहाँ पे आपको your exchange will handle the migration और you can transfer your token to the SafeMoon wallet, do it yourself, fees will apply. तो अगर आपके एक्सचेंज में टोकन्स हैं तो एक्सचेंज खुद हैंडल कर लेगी माइग्रेशन, और अगर आप खुद से करना चाहते हैं तो आप safemoon wallet के अंदर ट्रांसफ़र कर सकते हैं safemoon टोकन्स को, कॉइन्स को आप खुद से कर सकते हैं। और अगर आपके एक्सचेंज के अंदर भी नहीं है, are are your tokens in a hard wallet, अगर आपके टोकन्स हार्ड वॉलेट में है तो क्या करना है वो भी आपको जान लेते हैं। तो अगर आपके टोकन हार्ड वॉलेट्स के अंदर हैं तो आप देखेंगे यहाँ import your wallet into the SafeMoon wallet app using the private key feature.
अगर हार्ड वॉलेट के अंदर हैं तो import your wallet into the SafeMoon wallet app using private key feature. तो safemoon wallet के अंदर आपको इंपोर्ट करने होंगे अपने टोकन्स, और अगर नहीं तो if none of the above apply to you, अगर आप नहीं कर सकते तो contact contact our support team for the help. तो आप safemoon की Support टीम से हेल्प ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें बता दी हैं। एक्सचेंज के अंदर हैं तो आपको क्या करना है, ट्रस्ट वॉलेट मेटामास्क वॉलेट के अंदर हैं तो क्या करना है, और safemoon wallet में ही आपने किए हुए हैं तो तब क्या करना है। अब बता देते हैं, safemoon wallet में चलते हैं। तो हम इसको अपने Telegram Channel में भी पोस्ट कर देंगे। इस पोस्ट को आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं अगर आपको कुछ समझना है तो। आप नीचे Telegram Channel का लिंक है उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो अब चलते हैं एक बार safemoon wallet के अंदर। तो अगर आप देखेंगे safemoon V2 यहाँ पे आ चुका है, आपका पासवर्ड मांगेगा, आपने safemoon wallet के अंदर अकाउंट बनाया है। तो अगर आपके safemoon token safemoon wallet में ही है तो आपको यहाँ पे फ्रंट पे ही ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे देखेंगे दो ऑप्शंस मिल रहे हैं, safemoon के जो टोकन्स हैं और safemoon V2 का। एक तो safemoon है सिर्फ और एक safemoon V2 है। तो सिंपली आपको safemoon वाले से safemoon V2 में कन्वर्ट कर लेने हैं safemoon wallet के अंदर ही, और वो आप इजीली कर सकते हो यहाँ से स्वैप, है ना। तो यहाँ से एक कर सकते हो। अगर आपके ट्रस्ट वॉलेट के अंदर हैं तो उसको कैसे यूज़ करना है वहाँ चलते हैं, नहीं तो आप ट्रस्ट वॉलेट से क्या कर सकते हो, ट्रस्ट वॉलेट से आप अपने टोकन्स जो हैं यहाँ पे सेंड कर सकते हो और safemoon wallet के अंदर आप फिर कर सकते हो। या तो ये प्रोसेस कर लो या फिर से ट्रस्ट वॉलेट के अंदर से ही कर सकते हो। कैसे कर सकते हो, जो आपको यूआरएल बताया था वो देख लेते हैं। तो ट्रस्ट वॉलेट में आने के बाद आपको यहाँ पे आना है डी एप्स के अंदर, और डी एप्स के अंदर आपको यहाँ पे यूआरएल पेस्ट करना है। क्या यूआरएल पेस्ट करना है वो बता देते हैं हम आपको। तो आप यहाँ पे देखेंगे जो ट्रस्ट वॉलेट मेटामास्क वॉलेट के अंदर आपके टोकन्स हैं, तो आपको इस यूआरएल को पेस्ट करना है। ये जो swap dot safemoon dot net है, इसको हम यहाँ पे वहाँ पे पेस्ट करेंगे, swap dot safemoon dot net. तो यहाँ हम टाइप कर लेते हैं swap dot safemoon dot net. तो यहाँ पे हमने ये टाइप कर लिया है। अब यहाँ से हम इसको ओपन कर लेते हैं इस यूआरएल को। तो यहाँ से आपको अपना वॉलेट कनेक्ट करना है। आपके जितने भी safemoon के टोकन्स हैं वो यहाँ पे आपको आ जाएंगे। Consolidate to V two SafeMoon, है ना। तो आप देखेंगे यहाँ पे ऊपर आ चुका है और आपको यहाँ पे अपने safemoon wallet को कनेक्ट करना है। आप यहाँ इजीली ये यूआरएल पेस्ट करके जो अपना माइग्रेशन है वो कर सकते हो safemoon V2 के अंदर। तो से अगर ट्रस्ट वॉलेट में है तो आपके यहाँ से ऐसे हो जाएंगे, safemoon wallet में है तो आपको वहाँ ऑप्शन मिल जाएगा, एक्सचेंज के अंदर है तो एक्सचेंज खुद से कर देंगी, और अगर आप ट्रस्ट वॉलेट से safemoon wallet में भेज के करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। तो I hope migration को लेके आप सब चीज़ें समझ गए होंगे। V2 आ चुका है तो V2 में माइग्रेट आप कर सकते हैं। अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन, कोई सवाल है, आप कमेंट कर सकते हैं, Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।